Hello everyone, स्वागत है आपका। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे सफ़ेद कपड़ों की चमक फिर से लाने का और इन सफ़ेद कपड़ों के ऊपर लगे हुए दाग धब्बे साफ करने का एक बहुत ही आसान सा तरीका। बिना ड्राई क्लीन किए ही इस सफ़ेद कपड़ों को हम फिर से चमका सकते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक वाइट कुर्ता लिया है। आप देख सकते हैं इसका कॉलर बहुत ही पीला पड़ गया है। ऐसे ही इस कुर्ते के ऊपर काफ़ी दाग लगे हुए हैं, इसके स्लीव्स भी काफ़ी काले पड़ गए हैं। तो इसी कुर्ते को हम बहुत ही अच्छी तरीके से साफ कैसे कर सकते हैं और इसकी चमक फिर से कैसे वापस ला सकते हैं, इसका मेथड आज हम देखेंगे। तो सबसे पहले किसी बर्तन या बकेट में आप ले गर्म पानी। आपको जितने कपड़े वॉश करने हैं उतना गर्म पानी आप ले और सबसे पहले इसमें ऐड करेंगे कोई भी डिटर्जेंट पाउडर, फिर डालेंगे एक चम्मच बेकिंग सोडा। अब हम लेंगे एक नींबू। इस नींबू का पूरा जूस हमें इस पानी में मिक्स कर लेना है। नींबू और बेकिंग सोडा की रिएक्शन से कितना भी हेवी दाग हो वो बहुत ही इजीली रिमूव हो जाता है, इसलिए इस पानी में हम बेकिंग सोडा के साथ साथ नींबू का रस भी मिक्स कर लेंगे। अब इन सभी चीज़ों को हम पानी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये पानी हल्का सा गर्म है तो आप किसी चीज़ की हेल्प से इसे मिक्स कर लें। अब इस पानी में जितने भी आपको सफ़ेद कपड़े साफ करने हैं उन सभी सफ़ेद कपड़ों को आप सोक करने के लिए रख दें। लेकिन याद रखिए ये पानी काफ़ी गर्म होता है, इसलिए किसी चीज़ की हेल्प से आप इसे सोक करने के लिए रख दें। तो इस तरीके से इस कपड़े को आप कम से कम एक घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट भी आप इस कपड़े को इस पानी में सोक करने के लिए रख सकते हो। तो इस तरीके से एक घंटे के लिए मैंने इस कपड़े को सोक करने के लिए रखा था। अब इसके बाद इस कपड़े को आप मशीन से या फिर हाथ से, जैसे आप डेली कपड़े वॉश करते हैं वैसे ही इसे वॉश कर लें। तो अब इसे मैं धो के सुखा के फिर इसका रिजल्ट मैं आपको दिखाती हूँ। इस कुर्ते को मैंने सिर्फ हाथ से ही धोया था और इसे धूप में अच्छी तरीके से सुखा लिया है। तो आप खुद इसका रिजल्ट देख सकते हैं, इसकी चमक फिर से वापस आ गई है और इस कुर्ते के ऊपर काफ़ी पीले दाग थे वो भी निकल गए हैं। तो आप भी इसी मेथड का इस्तेमाल करके कितने भी पीले और दाग धब्बे वाले सफ़ेद कपड़े भी बहुत ही इजीली साफ कर सकते हो और उनकी चमक फिर से वापस ला सकते हो। सो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा ये आज का वीडियो यूज़फुल लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और कुछ ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब बटन के आगे दिए गए बेल बटन को प्रेस कीजिए ऐसे ही कुछ नए और यूज़फुल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।